हेलो फ्रेंड अर्चने किचन में आपका स्वागत है आज हम ब्रेकफर्स के लिए जटपट से बनने वाला तवा सैन्विच बनाने जा रहे हैं इसके अब से पहले हम कोरियंडर की चटनी बनाने की रेसिपी देखते हैं पॉदीन थोड़ा सा थनिया थीन से चार हरिमेज छोटा एक टुक्ड़ा अधरग का नमक और चाट मसाला है हमने मिक्सिए अपने जार में यह थनिया पॉदीना और यह अधरग के चोड़े पीशक करके डाल दिया है अब हरिमेज काट के डाल दे हैं आदी चमच नमक अब हम ब्रेड सेंडविच बना रहे हैं जट पर तेयार होने वाले इसके लिए मैंने आगो को बॉयल करके मैश कर लिया है अब इसमें डालेंगे प्रेड चीली पाओडर अकोडिंग टेस्ट ग्रीन चीली बारी कटी होई थोड़ीची और लिए लिए अब इसको हम इच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम ग्यास पर अपना नोज स्टिक तवा यह पैंक जो भी अवलेबर है वो रखते हैं गरम होना ना प्रश्ट आपना अब मैरे दो ब्रेड पीस लिए है एक ब्रेड पर में लगाओंगी चीज एक तरफ चीज प्रेड आए अगर आपके पास अवलेबल है तो आप स्किप कर सकते हैं इसको इसकी ज़िए बटर अगरा कुछ भी लगा सकते हैं आप ग्रेट चीज भी यूज कर सकते हैं एक ब् तरफ दो गिन चिली च्टनी चना है अब आप अब आपने अलू मैश कर रके रखेगे यह इस पर इवल ब्रेड पीस पर ब्रेड पीस पर आपके पर आप ने अब प्रिज़े पर राड्र कर देंगे खिब लिए यह करली आप ने पैक गर्म करने रखाब इसको नाइक हमकर कर दे हैं जो पुर नहीं है में फोर से ब्सक्राइब वो तो मिंट कर दें तो कि अउसका तो मिन तर अधिक आद शिकंगे तरह से उसको थोड़ा सा बीच पर चला देंगे ऑप च्ला तरह रहा है अब थाहिए उसकी अपर ज़गा दें आप इसके हैं कि दूसरी सेट पर बट करेंगे अच्छे से चोटा सा अब फिर से लिक्वार देखिए कितना क्रिस्पी बनाया रहा है आपके बटर अब घी भी यूज़ कर सकते हैंगे रिफाइंड जो भी हो लेकिन बटर से थोड़ा टेस्ट अच्छा आता है इसको सैंड्विच रेडी है हमारा यह सिरफ दो मिन आता है